This video is for educational purpose. Everything you will listen in this video is taken from the internet or any book or any documentary which is available for public. Hello दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है आकाश और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Kahani Crime Ki चैनल पर। उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की कहानी एक ऐसी महिला की है जो शादी के बाद जब अपना हनीमून मनाने साउथ अफ्रीका जाती है, जो कि शायद उसकी ज़िंदगी के सबसे हसीन पलों में से एक पल था, तभी उसका कत्ल हो जाता है। ये कहानी ऐनी दीवानी की है। इस कहानी में बहुत से उतार चढ़ाव आते हैं और पता ही नहीं चलता कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ। मगर जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है वैसे वैसे नए नए खुलासे होते हैं। तो चलिए अब मैं ये कहानी शुरू से शुरू करता हूँ। ऐनी का जन्म 12 मार्च उन्नीस सौ बयासी को स्वीडन के Mariestad नाम के एक शहर में रह रहे हिंदोचा परिवार में होता है। वैसे तो हिंदोचा परिवार भारतीय मूल के थे, मगर बाद में स्वीडन के Mariestad में जाकर बस गए थे और अच्छे खासे पैसे वाले भी थे। ऐनी बचपन से ही एक खुशमिजाज और हमेशा मुस्कुराने वाली लड़की थी और अपने आसपास के लोगों को भी हमेशा हंसाती थी। वक्त बीतने के साथ साथ जब ऐनी बड़ी हुई तो उसने इनोवेशन इंजीनियरिंग में डिग्री हासिल की और स्टॉकहोम स्वीडन में एरिक्सन नाम की कंपनी में काम करने लगी। ऐनी का अक्सर काम के सिलसिले में लंदन आना जाना लगा रहता था और इसी बीच साल 2009 में ऐनी की मुलाकात Shrien Dewani से होती है। Shrien Dewani भी एक भारतीय मूल का ब्रिटिश नागरिक था और इंग्लैंड में ही ब्रिस्टल इलाके में रहता था। इसके अलावा Shrien अच्छा खासा अमीर और कामयाब बिजनेसमैन भी था और अपने फैमिली बिजनेस को आगे बढ़ा रहा था। तो जब ऐनी की मुलाकात Shrien Dewani से हुई तो ये दोनों एक दूसरे को डेट करने लगे। धीरे धीरे ये मुलाकात का सिलसिला प्यार में बदल जाता है और दोनों एक दूसरे से शादी करने का फैसला करते हैं। उसके बाद ऐनी Shrien को अपने परिवार वालों से भी मिलवाती है और ऐनी के परिवार को भी Shrien बहुत पसंद आता है। फिर ऐनी और Shrien के परिवार के बाकी के लोग भी एक दूसरे से मिलते हैं और ये फैसला होता है कि वो इन दोनों की शादी भारत से करेंगे। इसके बाद दोनों परिवार भारत आते हैं और 29 अक्टूबर 2010 को मुंबई में लेक पवई के एक आलीशान होटल में बड़ी धूमधाम से दोनों की शादी होती है। इस शादी से ऐनी का पूरा परिवार बहुत खुश था और उनके हिसाब से ये दोनों एक दूसरे के लिए ही बने थे। शादी के बाद Shrien Dewani अपने हनीमून के लिए साउथ अफ्रीका की टिकट बुक करता है और 7 नवंबर 2010 को ऐनी और Shrien Dewani साउथ अफ्रीका के केपटाउन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उतरते हैं। उसके बाद वो दोनों वहां से एक डोमेस्टिक फ्लाइट लेकर Kruger National Park पहुंचते हैं और अगले 4 दिनों तक वहीं रहते हैं और वहां की जंगल सफारी का मजा लेते हैं। 12 नवंबर 2010 को ये दोनों फिर से वापस केप टाउन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं। उसके बाद एयरपोर्ट से एक टैक्सी करके अपने होटल केप ग्रेस में पहुंचते हैं, जो कि वहां के सबसे महंगे और आलीशान 5 स्टार होटलों में से एक होटल था।
होटल पहुंचने के बाद एनी और Shrien Dewani उस दिन पूरा वक्त होटल में ही गुजारते हैं। बस रात को डिनर करने के लिए बाहर निकलते हैं और अगले दिन 13 नवंबर 2010 को भी ये दोनों सारा दिन होटल में ही रहते हैं। शाम के वक्त करीब साढ़े छः बजे एनी और Shrien अपने कमरे से तैयार होकर बाहर निकलते हैं और होटल के बार में पहुंचते हैं। उसके बाद वो दोनों बार में बैठकर थोड़ा बहुत ड्रिंक करते हैं, कुछ फोटोज लेते हैं और अपने ड्राइवर के आने का इंतजार करते हैं। दरअसल उस दिन शाम के वक्त Shrien ने शहर में घूमने और वहाँ की नाइट लाइफ देखने का प्लान बनाया था और उसने घूमने के लिए उसी टैक्सी ड्राइवर को बुक किया था जिसने कि दोनों को एयरपोर्ट से उनके होटल तक छोड़ा था। उस ड्राइवर का नाम था Zola Tongo और उसके पास एक वोक्सवैगन शैरन नाम की कार थी। तो रात करीब आठ बजे के आसपास Zola Tongo अपनी टैक्सी लेकर Cape Grace Hotel पहुंचता है और Shrien Dewani को मैसेज करता है कि वो बाहर खड़ा है। उसके बाद एनी और Shrien भी बाहर आते हैं और गाड़ी में बैठकर वहां से निकल जाते हैं। गाड़ी में बैठने के बाद Shrien ड्राइवर से कहता है कि वो उन्हें एक ऐसे रेस्टोरेंट में ले जाए जहां पर अच्छी सुशी मिलती हो। तो Zola Tongo उन्हें Surfside Restaurant में ले जाता है जो कि स्ट्रैंड इलाके में था। रात करीब नौ बज के तैंतीस मिनट पर वो Surfside Restaurant में पहुंचते हैं और फिर वहां पर डिनर करते हैं। लगभग एक घंटे बाद रात दस बज के चौबीस मिनट पर एनी और Shrien Dewani डिनर करके उस रेस्टोरेंट से बाहर आते हैं और फिर टैक्सी में बैठकर वहां से निकल जाते हैं। वहां से निकलने के बाद उनकी गाड़ी Gugulethu नाम की जगह पर पहुंचती है। Gugulethu जो है वो शहर की चमक धमक से अलग एक बस्ती वाला इलाका था। तो वहां पहुंचने के बाद जब उनकी गाड़ी एक मोड़ पर पहुंची और गाड़ी को मोड़ने के लिए ड्राइवर ने गाड़ी की स्पीड को थोड़ा स्लो किया, तभी अचानक बाहर से कोई अपना हाथ बड़ी जोर से गाड़ी के आगे वाले शीशे पर मारता है, जिसकी आवाज़ से अंदर बैठा ड्राइवर और पीछे बैठी एनी और Shrien भी चौंक जाते हैं। उसके बाद जब वो बाहर देखते हैं तो उन्हें वहां हाथ में बंदूक लिए दो आदमी खड़े नजर आते हैं। इससे पहले कि इन्हें कुछ समझ में आता, एक आदमी कार की ड्राइवर की सीट पर बैठ गया और दूसरा आदमी कार के पीछे का दरवाजा खोलकर एनी और Shrien के बगल में बैठ गया। उसके बाद उन लोगों ने Shrien से उसकी घड़ी, उसका मोबाइल, उसका पर्स और उसके पास जितना भी कैश था वो ले लिया। फिर उन्होंने गाड़ी के ड्राइवर Zola Tongo को गाड़ी से बाहर निकाला और गाड़ी को बड़ी तेजी से भगाकर वहां से ले गए। तकरीबन 20 मिनट गाड़ी दौड़ाने के बाद उन दोनों किडनैपरों ने Shrien Dewani को भी जबरदस्ती कार से बाहर निकाल दिया और एनी को लेकर कार में फरार हो गए। उस वक्त रात के करीब 12 बज चुके थे और Shrien उस भरी रात में मदद के लिए लोगों के दरवाजे पीट रहा था। काफ़ी देर मशक्कत करने के बाद Shrien को उस इलाके में एक आदमी मिलता है जो कि पुलिस को कॉल करता है और इस घटना की जानकारी देता है। इसके थोड़ी देर बाद ही साउथ अफ्रीका की पुलिस भी वहां पहुंच जाती है। फिर Shrien Dewani एनी की किडनैपिंग और उसके साथ हुई लूटपाट के बारे में बताता है। और जब पुलिस को यह पता चलता है कि एनी और Shrien Dewani ब्रिटिश नागरिक है और ये दोनों अपना हनीमून मनाने यहाँ आए थे, तो पुलिस तुरंत एक स्पेशल यूनिट तैयार करती है और एनी को ढूंढना शुरू कर देती है।
उधर पुलिस एनी की तलाश में लगी थी और इधर Shrien भी पुलिस के साथ रात बारह बज के अड़तालीस मिनट पर वापस अपने होटल केप ग्रेस में पहुंचता है और अपना बयान दर्ज करवाता है। इसी बीच पुलिस को टैक्सी ड्राइवर Zola Tongo भी मिल जाता है और रात करीब एक बज के सत्रह मिनट पर उसे भी होटल लाया जाता है और उसका भी बयान दर्ज होता है। वो भी ठीक वही बात दोहराता है जो कि Shrien Dewani ने अपने बयान में बताई थी। खैर, इन दोनों का बयान दर्ज करने के बाद पुलिस स्वीडन में एनी के घर वालों को भी फोन करती है और उसकी किडनैपिंग की जानकारी देती है। एनी की किडनैपिंग की बात सुनकर पूरा परिवार परेशान हो जाता है और एनी के पिता विनोद हिंदोचा उसी वक्त केप टाउन के लिए एक फ्लाइट की टिकट बुक करते हैं और एयरपोर्ट की तरफ निकल पड़ते हैं। इधर पुलिस भी पूरे लाव लश्कर के साथ एनी की तलाश में जुटी थी। पूरी रात बीत जाती है मगर एनी का कुछ पता नहीं चलता। इसके बाद अगला दिन आता है यानी 14 नवंबर 2010। साउथ अफ्रीका की पुलिस को सुबह सुबह करीब सात बज के पचास मिनट पर Khayelitsha नाम की बस्ती में Zola Tongo की कार वोक्सवैगन शैरन मिल जाती है जो कि सड़क पर लावारिस हालत में खड़ी थी। पुलिस को उस गाड़ी में कोई भी इंसान नजर नहीं आता, मगर जब पुलिस उस गाड़ी के करीब जाती है और जब गाड़ी के पीछे का दरवाज़ा खोलती है तो उन्हें कार की पिछली सीट पर Anni Dewani की लहूलुहान लाश मिलती है। एनी के बदन पर तीन गोली के निशान थे, एक उसकी कलाई पर, एक सीने पर और एक गर्दन पर। एनी की लाश मिलने के बाद उसे फौरन पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया और उस गाड़ी को भी फोरेंसिक जांच के लिए ले जाया गया। उसके बाद एनी की मौत की खबर उसके पति Shrien को बताई गई और फिर उसके पिता विनोद हिंदोचा को, जो कि अभी भी एयरपोर्ट पर बैठकर अपनी फ्लाइट का इंतजार कर रहे थे। एनी की मौत की खबर सुनकर ये दोनों अब और भी परेशान हो जाते हैं। इसके बाद जब ये खबर मीडिया में आती है तो ये बात जंगल की आग की तरह पूरी दुनिया में फैल जाती है, क्योंकि एक तो वो दूसरे देश के नागरिक थे और ऊपर से बहुत रईस। तो अब ये केस हाई प्रोफाइल बन चुका था और पूरे मीडिया और प्रेस की निगाहें अब इसी केस पर थी। साउथ अफ्रीका के लोकल लोगों के अंदर भी इस मर्डर ने गुस्सा भर दिया, क्योंकि लूटपाट या किडनैपिंग तो वहाँ आम बात थी, मगर मर्डर और वो भी किसी टूरिस्ट का, ये बहुत अजीब था। साउथ अफ्रीका की पुलिस ने भी बिना किसी देरी के एक टीम बनाकर इस केस की इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी, क्योंकि उनके ऊपर भी इस केस को सॉल्व करने का काफ़ी प्रेशर था। उसके बाद Anni Dewani की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है, जिसमें यह पता चलता है कि एनी को तीन नहीं बल्कि सिर्फ एक ही गोली मारी गई है और उसे ये गोली तब मारी गई जब उसका हाथ उसके सीने पर था। शायद वो अपने हाथ से अपने आप को बचाने की कोशिश कर रही थी और तभी उसे गोली मार दी गई, जो कि उसकी हाथ की कलाई को पार कर छाती को छूती हुई गर्दन में घुसी और पीछे गर्दन से निकल गई। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने के बाद अब पुलिस इस बात का इंतजार करने लगी कि शायद उन्हें उस कार से कोई एविडेंस मिल जाए, क्योंकि क्राइम सीन से तो उन्हें कुछ पुख्ता सबूत मिला नहीं था। इसी बीच एनी के पिता विनोद हिंदोचा भी 14 नवंबर 2010 की रात 11 बजे केप टाउन पहुंच जाते हैं और फिर Shrien Dewani से मिलते हैं। उन्हें यह समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर उन किडनैपरों ने एनी को गोली क्यों मारी, जबकि वो फिरौती देने की पूरी तैयारी के साथ वहां पहुंचे थे, क्योंकि साउथ अफ्रीका में किडनैपिंग होना एक आम बात थी। उन्हें लगा कि वो वहां पहुंचेंगे, उसके बाद फिरौती देकर एनी को बचा लेंगे, मगर अफसोस कि ऐसा होने से पहले ही एनी की मौत हो चुकी थी और अब वो ये चाहते थे कि इस हत्या के गुनहगारों को जल्द से जल्द पकड़ा जाए।
उसके बाद अगले दिन यानी 15 नवंबर 2010 को इस केस की फॉरेंसिक टीम को एक बड़ी कामयाबी मिलती है। उन्हें Zola Tongo की गाड़ी के आगे वाले शीशे पर एक पंजे का निशान मिलता है, जो कि तब का था जब उन किडनैपरों ने गाड़ी को रोकने के लिए शीशे पर जोर से हाथ मारा था। उस हाथ के निशान को जब पुलिस रिकॉर्ड से मैच किया गया तो वो निशान एक आदमी से मैच हो गया और उसका नाम था Xolile Mngeni. Xolile Mngeni एक छोटा मोटा क्रिमिनल था जो चोरी चकारी और छीना झपटी जैसे क्राइम किया करता था। ये जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने फौरन उसे ढूंढने के लिए ऑपरेशन चलाया और अगले ही दिन यानी 16 नवंबर 2010 को Khayelitsha की बस्ती से उसे गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद उसे पुलिस स्टेशन लाया गया और पूछताछ शुरू की गई। तो उसने ये तो कबूल लिया कि वो उस रात उस टैक्सी में मौजूद था, मगर उसने कहा कि गोली उसने नहीं चलाई। उसके बाद उसने बताया कि उस रात Shrien Dewani को गाड़ी से उतारने के बाद जब वो और आगे गए तो उसके दूसरे साथी Mziwamadoda Qwabe ने गाड़ी रोकी। उसके बाद उसने अपनी बंदूक निकाली और पीछे Anni के पास जाकर उसका पर्स छीनने लगा। Anni अपना पर्स नहीं दे रही थी और तभी अचानक से क्वाबे ने Anni को गोली मार दी। इस बयान के बाद पुलिस को उसके साथी का भी नाम पता चल चुका था और अब पुलिस Mziwamadoda Qwabe की तलाश करने लगी। उधर सारे पेपर्स पूरे होने के बाद 16 नवंबर 2010 को Anni Dewani की बॉडी उनके परिवार को सौंप दी जाती है और उसके बाद Shrien Dewani और विनोद हिंदोचा उसी रात एक प्राइवेट प्लेन से Anni की बॉडी लेकर इंग्लैंड के लिए रवाना हो जाते हैं। इधर पुलिस को भी एक मुखबिर के जरिए Mziwamadoda Qwabe की लोकेशन का पता चलता है और पुलिस वहां पहुंचकर 17 नवंबर 2010 की रात लगभग एक बजे ही क्वाबे को भी गिरफ्तार कर लेती है। उसके बाद उसे भी पुलिस स्टेशन लाया जाता है और जब उसकी हिस्ट्री खंगाली जाती है तो पता चलता है कि ये एक आम इंसान है और इससे पहले कभी भी इसने कोई क्राइम नहीं किया था। अपने बयान में वो उस रात उस कार में होने की बात को तो कबूल लेता है, मगर वो ये भी कहता है कि गोली उसने नहीं बल्कि Xolile Mngeni ने चलाई थी। उसके बाद वो एक नई बात और बताता है। वो कहता है कि उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि Monde Mbolombo नाम के एक आदमी ने उसे ऐसा करने को कहा था। Mziwamadoda Qwabe के इस बयान के बाद पुलिस Monde Mbolombo को भी उसी सुबह 18 नवंबर 2010 को उसके घर से उठा लेती है। Monde Mbolombo जो था वो केपटाउन में ही Colosseum Hotel के रिसेप्शन पर काम करता था और उसका भी कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं था। तो जब Monde Mbolombo को गिरफ्तार करके पुलिस स्टेशन लाया गया और उसे पता चला कि Mziwamadoda Qwabe भी पकड़ा गया है, तब जाकर उसने एक नया खुलासा किया। उसने बताया कि उसका इस मर्डर में कोई हाथ नहीं है और उसने क्वाबे को इसलिए फ़ोन किया था क्योंकि Zola Tongo को एक किराए के कातिल की ज़रूरत थी। Zola Tongo का नाम सुनते ही पुलिस के कान खड़े हो गए क्योंकि जिस गाड़ी में यह घटना हुई वो गाड़ी Zola Tongo की ही थी। और अब पुलिस ने टैक्सी ड्राइवर Zola Tongo को ढूंढना शुरू किया, मगर वो तब तक फरार हो चुका था।
दो दिन बाद 20 नवंबर 2010 को टैक्सी ड्राइवर Zola Tongo अपने वकील के साथ खुद ही पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है और सरेंडर कर देता है। पुलिस स्टेशन पहुंचने के बाद वो अपनी गवाही में खुद को निर्दोष बताता है, मगर जब पुलिस उसे बताती है कि उसने बाकी के सभी लोगों को गिरफ्तार कर लिया है, तब उसे लगता है कि वो फंस चुका है। उसके बाद पुलिस Zola Tongo के वकील से कहती है कि अगर वो इस केस में उसकी मदद करेगा और सरकारी गवाह बन जाएगा तो उसे कम सजा दी जाएगी। तो Zola Tongo पुलिस को पूरी बात बताने के लिए राजी हो जाता है। उसके बाद वो पूरी कहानी बताता है। वो कहता है कि ये कोई अचानक से हुई घटना नहीं थी, बल्कि एक प्री प्लान्ड मर्डर था और Anni Dewani को मारने की सुपारी उसके पति Shrien Dewani ने ही दी थी। ये बात सुनते ही पुलिस के होश उड़ जाते हैं, मगर सिर्फ Zola Tongo की ये गवाही ना काफ़ी थी और सिर्फ गवाह के दम पर Shrien Dewani जैसे बड़े आदमी पर हाथ डालना बेवकूफ़ी थी और ये भी हो सकता था कि टोंगो झूठ बोल रहा हो। उसके बाद पुलिस ने टोंगो से पूरी कहानी सुनी और उसके बयान के हिसाब से सीसीटीवी फुटेज को भी चेक किया। पूरी कहानी जो थी वो ये थी कि 12 नवंबर 2010 की शाम को जब Zola Tongo एयरपोर्ट पर पैसेंजर की तलाश में था तो उसे Shrien Dewani मिलता है, जो कि अपनी बीवी Anni Dewani के साथ था। उसके बाद Shrien उसे Cape Grace Hotel तक छोड़ने को कहता है, तो वो तैयार हो जाता है और एनी और Shrien Dewani को लेकर एयरपोर्ट से निकलता है और करीब पाँच बज के तेरह मिनट पर Cape Grace Hotel पहुंचता है। होटल पहुंचने के बाद Shrien टोंगो को टैक्सी का किराया देता है और उससे कहता है कि अभी वो वहीं रुके क्योंकि उसके पास उसके लिए एक और काम है। फिर Shrien गाड़ी से उतरकर होटल में जाता है और थोड़ी देर बाद होटल से निकलकर वापस टोंगो की कार में बैठ जाता है। गाड़ी में बैठने के बाद वो उससे कहता है कि दरअसल उसे अपनी बीवी का मर्डर करवाना है और उसके लिए वो पंद्रह हजार रैंड देने को तैयार है। रैंड जो है वो दरअसल साउथ अफ्रीकन करेंसी और आज की डेट के हिसाब से पंद्रह हजार रैंड का मतलब हो गया लगभग पचहत्तर हजार भारतीय रुपए। खैर, इसके बाद Shrien उससे ये भी कहता है कि ये मर्डर अचानक से हुआ क्राइम लगना चाहिए। Shrien की ये बात सुनने के बाद टोंगो उससे कहता है कि वो ऐसे किसी किराए के कातिल को तो नहीं जानता, मगर वो अपने दोस्त से इसके बारे में पूछकर बताएगा। उसके बाद Shrien उसकी कार से उतरकर वापस होटल में चला जाता है और टोंगो भी वहां से निकल जाता है। इसके थोड़ी देर बाद लगभग पाँच बज के बयालीस मिनट पर Zola Tongo Colosseum Hotel पहुंचता है, जहां उसका दोस्त Monde Mbolombo रिसेप्शन पर काम करता था। उसके बाद वो उसे पूरी बात बताता है और कहता है कि उसे एक किराए के कातिल की जरूरत है। टोंगो की बात सुनने के बाद Monde Mbolombo उसके साथ बैक ऑफिस में जाता है और वहां से Mziwamadoda Qwabe को फोन करता है, जो कि वहीं बस्ती में रहता था, और पूरी बात समझाता है। उसकी बात सुनने के बाद क्वाबे तैयार हो जाता है और फिर क्वाबे Xolile Mngeni को फोन कर उसे भी अपने प्लान में शामिल कर लेता है। अगले दिन यानी 13 नवंबर 2010 की सुबह Shrien Dewani फिर से टैक्सी ड्राइवर Zola Tongo को फोन करता है और कहता है कि उसके पास सिर्फ डॉलर्स है, क्या वो इस मर्डर के लिए पेमेंट डॉलर में कर सकता है? तो टोंगो कहता है कि वो पेमेंट सिर्फ साउथ अफ्रीकन करेंसी यानी रैंड में ही लेगा। ये सुनने के बाद Shrien टोंगो से कहता है कि वो होटल आ जाए क्योंकि उसे डॉलर एक्सचेंज करवाने हैं।
उसके बाद टोंगो Cape Grace Hotel पहुंचता और वहां से सुबह लगभग ग्यारह बज के अट्ठावन मिनट पर Shrien Dewani को लेकर गोल्डन टच ज्वेलर्स के पास पहुंचता है, जहां से Shrien Dewani पंद्रह सौ डॉलर्स को दस हज़ार दो सौ रैंड में एक्सचेंज करवाता है और फिर वापस Zola Tongo की गाड़ी में बैठकर होटल आ जाता है। होटल से जाने और वापस आने के दौरान Shrien Dewani और Zola Tongo आपस में पूरा प्लान डिस्कस करते हैं और फिर उसी रात प्लान के हिसाब से Anni Dewani का मर्डर होता है। Zola Tongo ने अपनी गवाही में यह भी बताया कि उस रात जब एनी और Shrien Dewani कार में बैठे थे तब बाकायदा उसने Shrien के मोबाइल पर टेक्स्ट मैसेज भी भेजा था और कहा था कि हमारी फीस मत भूलना। और इसके जवाब में Shrien ने यह कहा कि दस हज़ार रैंड उसने गाड़ी के आगे वाले पैसेंजर सीट के पीछे लगे पाउच में एक लिफाफे के अंदर रखे हैं। अपने बयान में Zola Tongo ने एक और बात बताई कि काम हो जाने के बाद Shrien उसे भी पाँच हज़ार रैंड देने वाला था, जिसे लेने वो 16 नवंबर 2010 की दोपहर लगभग एक बज के सैंतीस मिनट पर Cape Grace Hotel पहुंचा था। और सीसीटीवी फुटेज में भी दिखा कि एक लिफाफा जो पहले Shrien के हाथ में था वो थोड़ी देर बाद Zola Tongo के हाथ में नजर आया। Zola Tongo का पूरा बयान सुनने के बाद पुलिस सभी की फोन हिस्ट्री और लोकेशन निकलवाती है तो वो भी टोंगो के बयान से मैच हो रहा था। एक एक कर सारी कड़ियां जुड़ती जा रही थी और ये केस साफ होता जा रहा था। और अब पिछले कुछ दिनों से जो पुलिस के मन में सवाल चल रहे थे उनके जवाब उन्हें क्लियर होने लगे थे, जैसे कि आखिर क्यों इतना अमीर जोड़ा जो आराम से किसी भी आलीशान रेस्टोरेंट में डिनर कर सकता था वो अपने होटल से 40 किलोमीटर दूर एक सस्ते से होटल में गया। क्यों वो लोग इतनी रात गए एक ऐसी बस्ती में गए जहां पर रात में तो क्या दिन में भी बिना किसी लोकल गाइड के जाना मना था, क्योंकि वहां का क्राइम रेट बहुत ज़्यादा था। और आखिर क्यों Shrien Dewani Anni की बॉडी जल्द से जल्द इंग्लैंड लेकर जाना चाहता था। मगर अब भी एक चीज़ मिसिंग थी और वो था मोटिव, यानी मकसद, क्योंकि कोई भी किसी को ऐसे ही नहीं मरवाता बल्कि उसके पीछे हमेशा कोई ना कोई मकसद जरूर होता है। और Shrien Dewani ने अपनी पत्नी का मर्डर क्यों करवाया, उसका मकसद अगर पुलिस को पता चल जाता तो ये केस और भी साफ हो जाता। पर इसके लिए पुलिस को ज़्यादा मशक्कत नहीं करनी पड़ी, क्योंकि होता यह है कि उन्हें Leopold Leisser नाम का एक मेल प्रोस्टिट्यूट मिलता है जिसका कि प्रोफेशनल नाम The German Master था, और वो एक नया खुलासा करता है। वो बताता है कि Shrien Dewani उसके साथ गे रिलेशनशिप में था और पैसे देकर उसके साथ संबंध बनाता था। इसके अलावा उसने ये भी बताया कि एक बार Shrien ने उससे कहा था कि उसके ऊपर घर वालों की तरफ से शादी का बहुत प्रेशर है, मगर वो शादी नहीं करना चाहता। Leopold Leisser के इस बयान के बाद जब पुलिस ने और छानबीन की तो उन्हें पता चला कि Shrien Dewani ने ऑनलाइन डेटिंग वेबसाइट गेडार डॉट नेट पर एक गे प्रोफाइल बना रखी है और उस वेबसाइट पर वो अपने हनीमून के दौरान भी एक्टिव था। यहाँ तक कि Anni की मौत के बाद 15 और 16 नवंबर 2010 को भी वो उस वेबसाइट पर गया था और दोनों दिन लगभग एक एक घंटे बिताए थे।
ये सभी बातें पता चलने के बाद पूरा केस आईने की तरह साफ हो चुका था, मगर अब दिक्कत ये थी कि Shrien Dewani यूके जा चुका था और मामला इंटरनेशनल बन चुका था। इसलिए साउथ अफ्रीका की पुलिस कोर्ट जाती है और सारे गवाह और सबूत पेश करती है, जिसके बाद साउथ अफ्रीका की कोर्ट Shrien Dewani के खिलाफ अपनी बीवी की मौत की साजिश रचने के इल्जाम में वारंट जारी कर देती है और Shrien Dewani के प्रत्यार्पण यानी साउथ अफ्रीका लाने के लिए इंग्लैंड की कोर्ट में अर्जी दाखिल करती है। वारंट जारी होने के बाद 7 दिसंबर 2010 की सुबह लगभग साढ़े दस बजे Shrien Dewani को ब्रिस्टल इंग्लैंड में उसके घर से गिरफ्तार कर लिया गया और इसके बाद उसके प्रत्यार्पण की प्रक्रिया शुरू कर दी गई। इधर साउथ अफ्रीका की कोर्ट ने भी टैक्सी ड्राइवर Zola Tongo को दिसंबर 2010 में ही 18 साल की सजा सुनाई। Mziwamadoda Qwabe को इसके दो साल बाद अगस्त 2012 में 25 साल की सजा सुनाई गई और Xolile Mngeni को नवंबर 2012 में Anni Dewani पर गोली चलाने के इल्जाम में उम्र कैद की सजा सुनाई गई। हालांकि उसने कभी ये एक्सेप्ट नहीं किया कि गोली उसने चलाई थी। इसके अलावा Monde Mbolombo को कोई सजा नहीं दी गई और रिहा कर दिया गया क्योंकि उसने सिर्फ दो पार्टियों को आपस में मिलवाया था। उधर इंग्लैंड की कोर्ट में अगले कई सालों तक Shrien Dewani को वापस साउथ अफ्रीका लाने का केस चलता रहा। Shrien के वकील ने कहा कि उसकी दिमागी हालत सही नहीं है, इसलिए उसका साउथ अफ्रीका जाना ठीक नहीं होगा। मगर जब साउथ अफ्रीका की पुलिस ने कोर्ट में Shrien के खिलाफ सभी सीसीटीवी फुटेज, Zola Tongo की गवाही, कॉल रिकॉर्ड्स और उसके समलैंगिक रिश्ते को सामने रखा, तो उसे देखते हुए आखिरकार चार साल की सुनवाई के बाद मार्च 2014 में इंग्लैंड की कोर्ट ने साउथ अफ्रीका की प्रत्यार्पण की अर्जी को स्वीकार कर लिया और अब Shrien Dewani का साउथ अफ्रीका जाना पक्का हो गया। उसके बाद 7 अप्रैल 2014 को Shrien Dewani को इंग्लैंड से साउथ अफ्रीका लाया गया, जहां पहुंचते ही उसे अपनी बीवी की मौत की साजिश रचने के इल्जाम में अरेस्ट कर लिया गया। उसके बाद 6 अक्टूबर 2014 को उसे साउथ अफ्रीका की कोर्ट में पेश किया गया। Anni का पूरा परिवार कोर्ट में मौजूद था। कोर्ट के बाहर मीडिया का जमावड़ा लगा हुआ था और पूरी दुनिया इस केस पर नजर गड़ाए बैठी थी। हर कोई Shrien Dewani के मुंह से ये सुनना चाहता था कि आखिर उस रात हुआ क्या था और उसने ऐसा क्यों करवाया। मगर पहले ही दिन Shrien के वकील ने Shrien की पहले से ही लिखी हुई एक स्टेटमेंट पढ़ी और स्टेटमेंट में Shrien ने ये कहा कि वो गे नहीं बल्कि बाइसेक्सुअल है, यानी कि उसे औरतों और मर्दों दोनों के साथ संबंध बनाना पसंद है। Shrien का यह स्टेटमेंट आने के बाद सरकारी वकील का केस काफ़ी हद तक कमज़ोर पड़ गया, क्योंकि उनके हिसाब से Shrien ने अपनी गे लाइफ को छुपाने के लिए ही Anni का मर्डर करवाया था। खैर, इसके बाद सरकारी वकील ने Leopold Leisser को कोर्ट में गवाही के लिए पेश किया, जिसके साथ Shrien Dewani के गे यानी समलैंगिक संबंध थे। मगर कोर्ट की जज ने Shrien के वकील की दलीलें सुनने के बाद उसकी गवाही को ये कहते हुए खारिज कर दिया कि जब Shrien ने खुद ही मान लिया है कि उसे औरत और मर्द दोनों के साथ रिश्ते बनाना पसंद है, इसलिए अब Leopold Leisser की इस गवाही का कोई मतलब नहीं रह जाता।
इसके बाद सरकारी वकील की तरफ से ये सवाल आया कि उस दिन Shrien ने जो दस हज़ार रैंड एक्सचेंज करवाए थे वो आखिर क्यों करवाए थे और उस रात आखिर वो इतने पैसे लेकर क्यों घूम रहा था। तो इसका जवाब भी Shrien के वकील ने पहले से ही लिखे हुए एक नोट के जरिए दिया। Shrien के वकील ने कहा कि टैक्सी ड्राइवर Zola Tongo उनके लिए एक हेलीकॉप्टर राइड का इंतजाम करवा रहा था और ये पैसे उसने उसी राइड के लिए एक्सचेंज करवाए थे। Shrien के वकील ने यह भी कहा कि यह हेलीकॉप्टर राइड Anni के लिए एक सरप्राइज था। उसके बाद सरकारी वकील ने अपने सबसे मुख्य गवाह टैक्सी ड्राइवर Zola Tongo को कोर्ट में पेश किया, क्योंकि उसकी गवाही इस केस का एक मुख्य पहलू था और वही एक ऐसा गवाह था जिसने कि Shrien से डायरेक्ट बात की थी। मगर जब Zola Tongo कोर्ट में पेश हुआ और जब Shrien के वकील ने उससे सवाल पूछने शुरू किए तो उसकी बात उसके बयान से मैच नहीं हुए। सरकारी वकील भी कोई ऐसा लिंक नहीं जोड़ पाए जिससे यह साबित हो सके कि Shrien का इस मर्डर में कोई हाथ था। यहाँ दिक्कत यह भी थी कि पुलिस और सरकारी वकील के पास कोई भी ऐसा फिजिकल एविडेंस नहीं था। वो सिर्फ गवाहों के दम पर पूरा केस लड़ रही थी और इसी चीज़ का फायदा उठाते हुए डिफेंस के वकील ने कहा कि Zola Tongo की गवाही को खारिज कर देना चाहिए। इसके बाद जब अगली सुनवाई शुरू हुई तो उस केस की जज ट्रेवर्सो ने 8 दिसंबर 2014 को ये कहते हुए Zola Tongo की गवाही खारिज कर दी कि उसका बयान यकीन करने लायक नहीं है और उसके बयान में बहुत सारे झूठ और गलतियां हैं। Zola Tongo की गवाही खारिज होने के बाद यह केस भी खारिज हो गया क्योंकि Shrien Dewani के खिलाफ कोई जुर्म साबित ही नहीं हुआ और साउथ अफ्रीका में अगर किसी मुलजिम के खिलाफ कोई जुर्म साबित नहीं होता तो उसे कटघरे में खड़े होकर किसी भी सवाल का जवाब देने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसलिए Shrien Dewani भी कोर्ट में बिना किसी सवाल का जवाब दिए बाइज्जत बरी हो गया। इस केस के खारिज होने के बाद Shrien Dewani तो हमेशा के लिए इंग्लैंड लौट गया, मगर अब भी कई ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब सही मायने में किसी को नहीं पता। जैसे कि उसने अगर दस हज़ार रैंड हेलीकॉप्टर राइड के लिए निकलवाए थे तो ये बात उसने अपने बयान में पहले क्यों नहीं बताई, और उसने हेलीकॉप्टर राइड का इंतजाम Zola Tongo से क्यों करवाया, जबकि जिस होटल केप ग्रेस में वो रुका था वो उसके लिए चंद मिनटों में ही हेलीकॉप्टर राइड का इंतजाम करवा सकती थी। और अगर Shrien बाइसेक्सुअल था और उसे मर्दों के साथ संबंध बनाना भी पसंद था तो उसने Anni से शादी क्यों की और ये बात उसने शादी से पहले क्यों नहीं बताई। Anni के परिवार वालों को इस बात का दुख आज भी है कि Shrien कोर्ट में बिना कोई सफाई दिए बगैर ही वहां से चला गया, जबकि वो इन सभी सवालों के जवाब Shrien के मुंह से सुनना चाहते थे। साल 2015 में इस केस की जज ट्रेवर्सो के ऊपर यह भी इल्ज़ाम लगाए गए कि उन्होंने ये फैसला घूस लेकर दिया था, मगर बाद में उनके ऊपर लगे सभी इल्ज़ामों को साउथ अफ्रीका की नेशनल प्रोसिक्यूटिंग अथॉरिटी ने खारिज कर दिया। तो कुल मिलाकर आज भी ये एक राज है कि Anni Dewani के ऊपर गोली किसके कहने पर चलाई गई और किसने चलाई, क्योंकि क्वाबे के हिसाब से गोली मंगीनी ने चलाई थी, पर मंगीनी ने कभी नहीं माना कि गोली उसने चलाई थी और उसके हिसाब से गोली क्वाबे ने ही चलाई थी। पर क्या ये गोली छीना झपटी में चली या फिर ये गोली जानबूझकर चलाई गई, इसका जवाब आज भी किसी के पास नहीं है।
तो ये थी Anni Dewani के मर्डर की पूरी कहानी। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी जानकारी पसंद आई होगी। आप चाहें तो मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप अपनी बात इस मेल आईडी पर मुझे मेल भी कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगा अगली कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.